ये दोनों मियाँ बीवी होने से पहले बहन भाई थे।
जी हमारा भाई बहन का ही रिश्ता था।
आका जी के कुत्ते हैं वऊ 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 वऊ। सर!
था।
नमस्कार। मानव समाज में भगिनी और भ्राता के संबंध की क्या मर्यादा होती है, यह किसी भी मानव को बताने की आवश्यकता नहीं होती, परंतु मानवों के सदृश प्रतीत होने वाले नीच मस्तकरवंशी जानवरों में भाई बहन जैसे प्रतीत होने वाले पशु संबंधों का यदि गहनता से अध्ययन किया जाए तो अध्ययनकर्ता किसी भी मस्तखरवंशी जानवर के लिए यह निश्चित रूप से नहीं कह सकता है कि कौन बहन है, कौन भाई है, कौन अब्बू है, कौन मामू है, कौन खालू है अथवा कौन किसकी अम्मी है, क्योंकि अपनी ही अम्मियों बहन बेटियों में बिना कोई दुग्गी भेद किए उनसे अपनी लाठी धुलवाकर घोर घरेलू प्रजनन करने वाले मस्तखरवंशी जानवरों के परस्पर पशु संबंधों को मानवीय संबंधों की दृष्टि से देख पाना एक असंभव कार्य है। विदेशी श्वानों, अश्वों, भैंसों आदि का भी पता होता है कि वो किस लाइन से है, परंतु एक मस्तखरवंशी जानवर की लाइन का पता लगाना एक असंभव कार्य है। आसमानी कोठा नंबर बहत्तर बटा सात सौ छियासी के आसमानी दल्ले द्वारा पृथ्वी पर भेजे गए अंतिम पिल्ले पशु पिता में महापशु नीच मूर्त महाजाहिल लुच्चूदीन सात सौ छियासी मस्तखर रहमत दल्ले वाले द्वारा चौदह सौ वर्ष पूर्व ही संपूर्ण मस्तखर वंश को आनुवांशिक रूप से गंडमरा तथा गंडगुलाम बनाने के साथ साथ अम्मी खोद, बहन खोद तथा बेटी खोद भी बना दिया गया था। अतः मानवीय आधार पर मस्तखरवंशी जानवरों के परस्पर पशु संबंधों को देखना हम मानवों की ही मूर्खता है। इसी प्रकार का एक पशु घटनाक्रम रेवड़ राष्ट्र में छुपी हमारी टीम फुद्दूदीन की बुरियम लठीली के प्रकाश में आया, जहां अपने दोनों निष्क्रिय पशु पगों के बीच एक सक्रिय और मजबूत चीरायुक्त लाठी धारण करने वाले एक स्पेशलांग मस्तखरवंशी जानवर ने मानवीय संबंधों के आधार पर अपनी ही बहन लगने वाली एक मादा से निकाह अर्थात खुदाई अनुबंध कर लिया है। परंतु पूर्ण युवा पशु काया और सुदृढ़ झोपड़ी वाली मस्त खरवंशिनी मादा द्वारा अपने स्पेशलांग भाई अर्थात शोहर की लाठी स्वयं अपनी झोपड़ी में उतारकर इच्छानुसार एक से एक विचित्र मुद्राओं में खुदाई करवाने से रेवड़ राष्ट्र के ऐसे मस्त खरवंशी जानवर रुष्ट हो गए हैं जो अपने परस्पर पशु संबंधों की तुलना मानवीय संबंधों से करते हुए खुद के मानव होने का पशु भ्रम अपने पशु मस्तिष्क में पाले रखते हैं।
जी नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त गुलाम फरीद और किरण मौजूद हैं जो रिश्ते में मियाँ बीवी हैं। निकाहनामा इनके पास प्रॉपर्ली मौजूद है, मगर इनके रिश्ते को जिस तरह से तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है वो ये है कि ये दोनों मियाँ बीवी होने से पहले बहन भाई थे और लोगों के सवालात ये हैं कि क्या बहन भाई का जो निकाह है वो जायज़ है और इन्होंने बहुत बड़ी गलती कर दी। इस वक्त ये दोनों अकेले रहते हैं एक घर में और एक दूसरे का सहारा बने हुए हैं। गुलाम फरीद को आप देख सकते हैं कि ये एक मतलब थोड़ा मसला भी है इनके साथ, ना इनके हाथ काम करते हैं ना इनकी टांगें, और जो कि किरण है इनको सपोर्ट करती हैं, अपने शोहर का सहारा बनी हुई हैं और काम पे भी जाते हैं तो ये व्हील चेयर पे बैठ कर जाते हैं। हम किरण से और गुलाम फरीद से ही जानते हैं कि आखिर क्या मामला है और इन्होंने शादी क्यों की, अगर इतना पाक इनका रिश्ता था तो इस रिश्ते को पामाल क्यों किया। अस्सलाम वालेकुम।
जी वालेकुम सलाम।
कैसे हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक।
अच्छा गुलाम फरीद, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि ये कितना अरसा मतलब आप लोग की शादी को हो गया?
चार साल हो गए अभी।
चार साल। तो पहले आप दोनों का रिश्ता जो था वो बहन भाई का था?
जी हमारा भाई बहन का रिश्ता था।
मगर किस सेंस में था? माँ बाप माँ एक है, बाप एक है, क्या मामला है, किस तरह से है?
असल में ना आपी किरण की जो मम्मा थी वो फौत हुई थी, ठीक है।
हम्म
जो मेरी मम्मा थी उसको डिवोर्स हुआ था, मेरे अब्बू ने डिवोर्स दे दी थी, ठीक है। तो रिश्तेदारों ने मेरी अम्मी की शादी इनके अब्बू से करवा दी थी, ठीक है।
हम्म
ये चार बहन भाई थे पहले से, हम तीन भाई थे पहले में, अम्मी अम, हमारी अम्मी थी ना, हम तीन बेटे थे उनके, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म।
तो हमारा रिश्ता बिल्कुल जायज़ है, हमने अपने कारी साहब से पूछा है, वकीलों से बात की है, उसके बाद हमने ये शादी की है।
सही। तो इस वक्त लोगों ने बहुत तनकीद का निशाना बनाया आप लोगों को, जो comment सेक्शन में भी बोलते हैं, आपकी फैमिलीज़ आप लोगों को छोड़ चुकी हैं। वालिद और वालदा कहाँ हैं आपके?
वालिद मेरे गाँव में है, मेरी मम्मा फ़ौत हो चुकी हैं। तो हमारा रिश्ता ऐसे ही था कि हम भाई बहन समझते थे, मतलब कि मेरी अम्मी फ़ौत हो चुकी थी तो इनके अम्मी से मेरे अब्बू से अब्बू से शादी हुई इनकी अम्मी की, ठीक है।
हम्म
तो फिर भाई बहन ही हम समझते थे ना, तो बस यही मसला था।
हम्म
तो लोगों ने हमारे अपनों ने ही बातें शुरू कर दी, लो जी ये क्या मसला है। बस ये मुझे मसला ये था कि चार पाँच सौ रुपये दे देते थे, क्योंकि मेरी डिवोर्स हो चुकी थी इसी बात की वजह से कि ये भाई खर्चा देते, मैं लड़ झगड़ कर अपनी अम्मी अब्बू के पास आ जाती थी।
हम्म
मेरे ससुराल वाले ठीक नहीं थे, मेरी बच्ची का खर्चा नहीं पूरा करते थे, मुझे मारपीट लड़ाइयाँ करते थे।
हम्म
मैं आ जाती थी, एक माह रहती थी उधर, तीन तीन चार चार माह पाँच पाँच साल साल इधर रह जाती थी महीने। तो फिर इस वजह से मैंने ज़िद कर ली कि मैंने नहीं जाना अपने घर में। तो मैं मुझे अब्बू फोर्स करते कि बेटा तुम अपने घर जाओ, ठीक नहीं है, मैं तुम्हें कैसे पालूँगा, बेटी भी है तुम्हारी, दूध मेरे से नहीं पूरा होता, मैं तो खुद गरीब हूँ, बड़ी मुश्किल से घर पूरा कर रहा हूँ।
हम्म
तो इस वजह से मुझे ये चार पाँच सौ रुपये देते, काम पे नहीं जाने देते थे, कहते थे लोग बातें करते हैं आप ना जाया करो भाई।
हम्म
तो हमारे सब ने बातें शुरू कर दी, लो जी तुम इतना ख्याल करते हो इनका, पैसे क्यों देते हो, तुम शादी कर लो, अगर ये इतना ही ख्याल करते हो तो। मुझे अलहदा कहते थे, इनको अलहदा, हमारे अपने ही और हमारे रिश्तेदार भी सब मोहल्लेदार भी सब कर, बातें शुरू कर दी।
हम्म
तो इस वजह से हमने बस इतना सोचा नहीं, तो बस हमने जब शादी का फ़ैसला किया तो अब्बू को हमने कहा कि अब्बू हमने इनसे शादी करनी और रिश्ते आने शुरू हो गए थे, तो कहा इनसे ही करनी और किसी से नहीं करनी। तो उस वक़्त से लेके अब्बू ने हमें छोड़ दिया, मतलब अब्बू ने कहा तुम्हारी यही ज़िद है, इनके साथ करनी तो हमने तुम्हें बुलाना नहीं है, निकाह तुम्हारा कर दो।
अच्छा, कज़न्स मैरिज को भी हमने देखा है कि बचपन से खाला, फुफ्फो, ताया के बच्चों के साथ खेलते कूदते रहते हैं और बहन भाइयों की तरह ट्रीट करते हैं और बड़े होने के बाद उन्हीं बहन भाइयों से मुंह बोले बहन भाई जो होते हैं शादी कर दी जाती है। और बहुत से स्टोरीज़ भी हम इस तरह से देखते हैं, इंडिया में हो, पाकिस्तान में हो, अमेरिका में हो, कहीं भी हो, तो ये मामलात पेश आते हैं। तो यहाँ पर भी कहानी कुछ इसी तरह की है।
ये तो होगा, ये तो होगा।
भी कहा कि ये तुम क्या करने जा रही हो, कि अच्छे भले से करो, तुम कैसे करोगे, अकेली हो, तुम्हारी जान भी इतनी नहीं है, कैसे संभालोगे सारी ज़िंदगी, क्या करेगा अगर तुम काम पे छोड़ के आओगे क्या। सब बातें की, मैंने सबका सामना किया, लेकिन मैंने इनको ज़बान दी थी। जब सब ने इतनी ज़िद में चढ़ा रखा था, मैंने इनको कहा कि कोई महल वाला भी आ जाए ना तो मैं इसके साथ शादी नहीं करूँगी, मैं आपके साथ ही करूँगी, तो आपको साथ ही रहूँगी, निभा के दिखाऊँगी कि मैंने शादी कर ली। अब सब के मैंने मुंह बंद कर दिए जहाँ पे खुले हुए थे।
हम्म, तो इसको हम लव मैरिज कह सकते हैं या अरेंज मैरिज?
जी दोनों ही कह सकते हैं।
दोनों ही कह सकते हैं। प्यार का इजहार पहले किसने किया?
हम दोनों ने किया।
नहीं, फिर भी कोई एक।
नहीं, वो मेरी बात सुने, असल में ना पता क्या बात है कि जब लोगों ने हमारे बारे में उल्टी सीधी बातें करनी शुरू कर दी थी ना, तो हमारे दिल में ना एक दूसरे के लिए चाहत बढ़ती जा रही थी।
हम्म हम्म। सही।
ठीक है, तो पहले मैंने इसे कहा था।
हाँ हाँ।
हाँ, मैंने कहा कि आप, अब मैं आपको अच्छा लगता हूँ, कहती हाँ लगते हैं। तो फिर ये हुआ कि एक दफ़ा इसने मुझे ये बात कही कि ना मैं आपके पास आ जाती हूँ तो मैं आपकी रोटी पकाऊंगी, कपड़े धोऊंगी, बहनों भाइयों की तरह हम रहेंगे, ठीक है।
हम्म
तो आप भी परेशान होते हैं, मैं भी ससुराल से परेशान थी।
हम्म
तो मैंने कहा ऐसी इस तरह कैसे अब दुनिया नहीं जीने देगी, ठीक।
दुनिया जीने नहीं देगी।
तो मैंने इसको समझे कि प्रपोज़ कर लिया, इसने आगे से कह दिया ठीक है, हाँ कर दी।
हम्म हम्म
तो हमने मिल के इसने अपने अब्बू से बात की, जब अब्बू से बात की तो उसने इसको छोड़ दिया, उसने कहा मैं निकाह कर देता हूँ आपको।
सही। तो किरण की कोई ऐसी बात बताएं जिसकी वजह से आप इम्प्रेस हैं या फिर आपकी ज़िंदगी जो है वो गुजर रही है इनके साथ?
हम इनकी हर बात से इम्प्रेस हैं।
बड़ा कमाल कर रहे हैं, बड़ा कमाल कर रहे हैं आप।
क्या है और बाकायदा तौर पर कारी से पूछकर, मुफ्ती से पूछकर, बाकायदा तौर पर स्टडी करके ये निकाह किया गया है। और दोबारा मैं बता दूं, ना वालदैन एक हैं और जो खून का रिश्ता होता है वो भी नहीं है, क्योंकि मैं खुद इस चीज़ में कंफ्यूज थी कि ये जायज़ है या नहीं जायज़ इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये बिल्कुल जायज़ है क्योंकि वो पहले थी वालदा से, ये पहली वालदा से हैं, जिसकी वजह से कोई इनका रिश्ता बनता नहीं। मुँह बोले बहन भाई थे और फाइनली इनकी मोहब्बत हुई, मोहब्बत की।
यही तो कयामत है।
आज इस चलचित्र को देखने के उपरांत हम मानवों के लिए शोध का विषय मस्तखरवंशी जानवरों में भाई बहन का निकाह अर्थात खुदाई अनुबंध नहीं है, अपितु आज के इस चलचित्र में शोध करने योग्य यदि कोई विषय है तो वो ये है कि इस स्पेशलांग बहन खोद मस्तखरवंशी जानवर से मस्तखरवंशिनी मादा किस किस विचित्र मुद्रा में खुदाई करवाती होगी तथा क्या इस प्रकार का स्पेशलांग मस्तखरवंशी इस मादा को एक सामान्य मस्तखरवंशी नर से अधिक लट सुख प्रदान कर उसकी झोपड़ी में गहराई तक खुदाई करने की पार्श्विक क्षमता रखता है। इस विषय पर आप भी शोध करने के उपरांत अपने विचार संदेश पटल पर अवश्य प्रेषित करें। साथ ही आपके अपने चैनल Hum hain sanatan पर लगाए गए नए चलचित्र को भी आप अवश्य देखें। Hum hain sanatan channel का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। मस्त खरवंश संबंधी इसी प्रकार की जाहिलता से परिपूर्ण किंतु मनोरंजक रोचक तथा ज्ञानवर्धक सूचनाओं हेतु आप अपने दोनों चैनल पाक d tok तथा topi d tok से जुड़े रहें। इस चलचित्र के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले चलचित्र में, तब तक के लिए सबको बम बम।